हेलो एवरीवन, मैं आप सभी के लिए एक बहुत अच्छा वीडियो लाई हूँ जो आपके नेल्स के लिए है। जो इन्फेक्टेड नेल्स है, फंगस पकड़ लेता है, उसके लिए है। आप इसे अमेज़न से ही बाई कर सकते हैं सिर्फ थ्री नाइन्टी नाइन में। तो चलिए इसे ओपन करके देखते हैं। हाय एवरीवन, इसे आप बहुत इजीली बाई कर सकते हो। आ, मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगी। एंड प्लीज़ इसे अगर आपका नेल्स इन्फेक्टेड है तो आप इसे बाई कर सकते हो, Amrolstar Nail Lacquer. आप देख सकते हो यहाँ इमेज में नेल्स का भी फिगर दिया हुआ है जो इन्फेक्टेड है। इसका एक्सपायरी डेट भी आप लोग देख लेना कि एक्सपायर तो नहीं है। अगस्त 23 में एक्सपायर होगा ये। नेल्स में बैक्टीरिया हो जाते हैं जो ब्लैक कलर के हो जाते हैं, जिसे हम फंगस कहते हैं। लोगों को नहीं समझ आता है कि वो मेरे नेल्स में हो क्या गया है। किसी का येलो हो जाता है, कभी किसी का ब्लैक हो जाता है, नेल्स के अंदर खोखला सा हो जाता है। सो वो बैक्टीरिया के ही कारण होता है। आ, इस लिक्विड बॉटल पे भी हम देख लेते हैं एक्सपायर एक्सपायर डेट। ये भी सही है, अगस्त 23। नील लैकर लिक्विड को कैसे यूज़ करना है अब इसे देख लेते हैं। इस पेपर पे सब कुछ दिया हुआ है आपको, step one, step two, step three. Infected nails जितने भी है आसपास में, जितने भी ब्लैक कलर के हो गए होंगे, ये येलोइश हो गए होंगे या खोखले की तरह होंगे, तो उसे आप पहले कट कर देना। उसके बाद उसे फाइल करके आप इसको लगा सकते हो। ठीक है, फाइल करने के बाद आप इसे क्लींजिंग वाले से साफ़ कर देना। ये क्लींजिंग स्वैब दिया हुआ है, इसे आप सिर्फ एक बार यूज़ कर सकते हो, for a single use only. आप इसे एक बार यूज़ करके डस्टबिन में डाल देना, ताकि बच्चे अगर घर में होंगे तो हाथ में ना लें, आ, ये इन्फेक्शन हो सकता है इससे। सो प्लीज़ एंड साफ़ करने के बाद आप इसे स्पैचुला को यूज़ करना, एक बार डिप करना है, फिर उसमें लगाना है जिस नेल में इन्फेक्शन है, ठीक है, और जिस नेल में इन्फेक्शन होगा उसी नेल्स में अप्लाई करना है, दूसरे नेल्स में अप्लाई नहीं करना है। और ध्यान रहे कि हाथ में ग्लव पहन लें। सकते हो आप फिगर में, फिगर में बताया हुआ है कैसे यूज़ करना है आपको। अगर आपको रैशेज़ होंगे या फिर बहुत बहुत किसी को इचिंग वगैरह होते हैं स्किन्स में, तो प्लीज़ अगर ये सब है तो आप अपने डॉक्टर की सलाह से ही इसे यूज़ करें। ये आपको बुकलेट दिया हुआ है कैसे यूज़ करना है, इसमें भी दिया हुआ है। इस बुकलेट में हिंदी और इंग्लिश दोनों ही दिया हुआ है। पेज नंबर 26 से हिंदी में दिया हुआ है, आप देख लेना। नील फाइलर कौन सा है, स्पैटुला कौन सा है और क्लींजिंग स्वैब कौन सा है, आपको इसमें हिंदी में सब कुछ दिया हुआ है। आप इसमें देख सकते हो और अच्छे से भी समझ सकते हो।